एक बार एक हीरन और हिरनी अपने परिवार के साथ जंगल में विचरण कर रही थे विचरण करते करते ऐसी जगन है पहुँँदे जहां शिकारी ने अपना जाल बिचाया हुआ था आगे चलता हुँ अमरिक उस जाल में फश गया वो हिर्णी अपने पती की रक्षा के लिए भगवान से प्रभू से फ्रियाद करती है और कैसे गुरु दोरखनाद ने उस हिर्णी की फरियाद सुनी और उस हिरण को कैसे बचाया सुनी है हेर्णी हरने पुकारे मेरे राम हेर्णी हरने पुकारे मेरे राम पावडियाने पावडी लूट्टी हो जी ही पावडियाने पावडी लूट्टी हो जी दिये छो सट पन लगा हरी हरी पाचे थी हेर्णी आगे था मरगा वेकारा मरग फस ग्या रहने पुकारे मेरे राम हेर्णी हरने पुकारे मेरे राम बोली हेर्णी सुनो सिकारी हो जी मेरे दोडी मार हरी हरी मेरे दोडी मार हरी हरी मेरे पती के प्राण बतस दे अगे थी हरी फस ग्या रहने पुकारे मेरे राम हेर्णी हरने पुकारे मेरे राम बोल्या शिकारी सुनो एहर्णी हो जी मैं इब छोटन का ना हरी हरी मैं इब छोटन का ना हरी हरी पोत दनाईन जंगल खाए वह आज लगया है मेरा दा हेरी हर ने पुकार है मेरे आम हेरी हर ने पुकार है मेरे आम बोल्या बोल्या वुकार शुल के लूँ झाया एंग हेरनी हो जी बोलावो मरगा सुनो रहेरनी हो जी तू जंगल मैं जा हरी हरी पैर मेरा फसरा है भंगे मैं वे रक्षा करेंगे रख्धुना तेरी अर ने पुकार है मेरे रान हेरी अर ने पुकार है मेरे रान उखडी खूंटी बंद होया दिल्ला हो थी मर का भाचा जा हरी हरी सरण मचंद गुरुदो रख बोले वे हरनी द दिया था मिला है रने पुकार है मेरे रान हेरी हर ने पुकार है मेरे याद